दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपके साथ एक मुद्दे को लेकर के हूं कि आखिर बदमाशों पर पुलिस का या कानून व्यवस्था का कंट्रोल क्यों नहीं बन पा रहा। हालांकि बदमाश या अपराधी जो लोग होते हैं वो हमेशा ही अपनी कुछ ना कुछ गतिविधियां करते रहते हैं, लेकिन अगर वो बेखौफ हो जाएं, उन पर पुलिस का खौफ होना बंद हो जाए, तो फिर उसके बाद कानून व्यवस्था पर सवालिया निशान लग जाते हैं। और वो भी तब जबकि एक सूबे से बाहर निकलकर दूसरे सूबे में और दूसरे से तीसरे राज्य में जाकर बदमाश और अपराधी अपनी आपराधिक वारदातों को अंजाम देने लगें, तो फिर पुलिस के लिए खासी चुनौती बन जाते हैं। और सबसे बड़ी बात तब होती है कि जब बदमाश गिरोह का सरगना जेल से बैठ कर के अपने गैंग की सारी वारदातों को, सारी उनकी करतूतों को अंजाम दिलवाता रहे। सारी बात का आपसे जिक्र इसलिए कि कल salman khan के घर के बाहर यानी कि मुंबई के अंदर जिस प्रकार से बदमाशों ने फायरिंग की और ये कहा कि ये ट्रेलर है और ये लास्ट वार्निंग है, तो उसने कान खड़े कर दिए, खासकर मुंबई पुलिस के भी, साथ साथ एसटीएफ के भी, दिल्ली पुलिस के भी, हरियाणा पुलिस के भी, सभी के। और सबसे बड़ी बात यह कि हरियाणा के बदमाश, हरियाणा के अपराधी मुंबई में जाकर वारदातों को अंजाम दो रहे, दे रहे हैं। हालांकि कसर तो हरियाणा में भी नहीं है। हालांकि हरियाणा के अंदर माहौल जो बनता जा रहा है, नफे सिंह राठी जो इंडियन नेशनल लोकदल के प्रदेश अध्यक्ष थे, जिस प्रकार उसकी उनकी हत्या हुई, और पिछले दिनों जिस प्रकार से हरियाणा के एक और बड़े शहर पलवल के अंदर मोबाइल शोरूम पर जिस प्रकार से गोलियां बरसाई गई, हालांकि पुलिस ने दोनों मामलों में अपराधी कुछ गिरफ्तार किए हैं, लेकिन जिस प्रकार से सोनीपत के अंदर, जिस प्रकार से मातूराम हलवाई का, जिस प्रकार से रोहतक में ढाबे पर मर्डर हो रहे हैं, दन दना कर गोलियां चल रही हैं, वो सवालिया निशान लगाती हैं पुलिस की कार्यप्रणाली पर। और उसके बाद सबसे बड़ी बात हो जाती है कि जब बदमाशों पर पुलिस का अंकुश, पुलिस का शिकंजा कम होने लगता है। मैंने कहा कि आपराधिक वारदातें तो हमेशा होती रहती हैं, अपराधी अपनी काम हमेशा करने की प्लानिंग में रहते हैं, लेकिन अगर उनके ऊपर से पुलिस का खौफ, पुलिस का भय ख़त्म हो जाए, तो फिर वो आम आदमी के लिए, आम आदमी की सुरक्षा व्यवस्था के लिए बहुत बड़ा सवाल बन जाता है। और यहाँ तो हालात ये बने हुए हैं कि सेलिब्रिटीज़ के साथ में सिद्धू मूसेवाला का मर्डर हुआ, जो प्रसिद्ध पंजाबी लोक गायक थे, और उसके अंदर भी एक Lawrence gang, Lawrence Bishnoi gang का हाथ माना गया, हाथ कहा गया। और अब salman khan के घर के बाहर जो गोलियाँ चली, उसमें सीसीटीवी फुटेज के आधार पर जो एक शिनाख्त हुई है एक अपराधी की, उस अपराधी का नाम बताया गया विशाल उर्फ कालू। विशाल उर्फ कालू गुरुग्राम का रहने वाला है। एसटीएफ और पुलिस उसकी तलाश में उनके घर भी पहुंची। हालांकि उसकी बहन, जो विशाल की बहन है, कालू की बहन, वो तो आरोप लगा रही है और ये कह रही है कि उसका भाई एक महीने से गायब है, उसके भाई को ला दो। लेकिन उसके भाई विशाल पर तो आरोप ये भी है कि उसने रोहतक में ढाबे पर एक बुकी और स्क्रैप व्यापारी सचिन पर भी जो गोलियां दागी थी उनकी हत्या कर दी। उसमें भी कहीं नाम तो कालू का ही आया। आपसे बात करूं कि हरियाणा के अंदर जिस प्रकार से मैंने आपसे कहा कि हरियाणा से तार जुड़े मिल रहे हैं ज़्यादातर बदमाशी और रंगदारी की वारदातों में, जो फायरिंग हो रही है रंगदारी के लिए फायरिंग हो रही है या फिर दहशत बनाने के लिए हो रही है और या फिर टारगेट किया जा रहा है, उन सबको लेकर के उंगलियां तो उठ रही हैं। लेकिन उसके बाद एक बड़ी बात यूं आ जाती है कि अगर सूबे का मुख्यमंत्री ये कहे, स्टेट के मुख्यमंत्री अगर बदमाशों के लिए जो रंगदारी टेलीफोन करके मांगते हैं वो उनसे आग्रह करें, तो सवाल तब भी उठा करते हैं। अगर अपराधियों और बदमाशों को मुंह तोड़ जवाब ना दिया जाए, अगर अपराधियों और बदमाशों को उनके साथ उसी लहजे में बात अगर पुलिस और प्रशासन ना करे, तो फिर कानून व्यवस्था पर सवालिया निशान लग जाते हैं, जो मैं आपसे लगातार कह रहा हूँ। salman khan के घर के बाहर जिस प्रकार का माहौल कल बना, जिस प्रकार से उनके घर के बाहर गोलियां दागी गई और उसमें नाम आया लॉरेंस गैंग का, लॉरेंस बिश्नोई गैंग। हालांकि लॉरेंस जो है वो लंबे समय से तिहाड़ जेल में बंद है, राजस्थान पुलिस ने गिरफ्तार किया था और उसके बाद वो दिल्ली की तिहाड़ जेल पहुंच गया। लॉरेंस गैंग पर ही आरोप है सिद्धू मूसेवाला के मर्डर का। और अब जब salman khan के घर के बाहर जो गोली चली तो उसके अंदर लॉरेंस के भाई ने भी उसकी जिम्मेदारी ली और इसके साथ साथ एक और हिस्ट्री शीटर है रोहित गोदारा, उसका नाम भी सामने आया कि उन्होंने भी जिम्मेदारी ली और खाली जिम्मेदारी नहीं ली, साथ साथ ये भी कहा कि ये तो केवल ट्रेलर है और साथ साथ ये भी कहा ये अंतिम वार्निंग है। आपको बताएं कि salman khan के साथ ये पहला वाकया नहीं है। salman khan पर धमकी देना, उनके उन पर रंगदारी की मांग और उनके साथ में धमकी जो वाली बात चल रही है वो लंबे समय से चल रही हैं। हालांकि जोड़ा तो इसको यूं जाता है कि salman khan जो राजस्थान में काला हिरन शिकार के मामले में आरोपी हुए थे, जिसके अंदर कि salman khan को अदालत से सजा भी हुई, उस मामले में बताया जाता है कि लॉरेंस गैंग, लॉरेंस बिश्नोई अपनी रंजिश पाले हुए है। वैसे आपको बता दूं कि जो बिश्नोई समाज के जो लोग हैं वो पक्षी, पशु और प्रकृति के बहुत प्रेमी होते हैं और इसके साथ साथ जो काला हिरन है वो बिश्नोई समाज के लिए एक तरह से पूजा का प्रतीक है, आस्था का प्रतीक भी माना गया है। और काला हिरन शिकार के मामले में जो salman khan आरोपी हुए, salman khan को जो अदालत से सज़ा हुई, उसके बाद से कहा जाता है कि लॉरेंस बिश्नोई गैंग पीछे पड़ा हुआ है salman khan के। दोस्तों, एक बात तो होगी कि सज़ा देने का काम कानून का होता है। कानून देखता है कि कौन व्यक्ति कितना दोषी है और उसके दोष की कितनी सज़ा है और उसके हिसाब से उसको सज़ा दी जाती है। इसके लिए हमारी सारी व्यवस्था है, पुलिस है, अदालत है, कोर्ट है, कोर्ट के अंदर जाकर के फैसले होते हैं। अगर किसी को लगता है कि एक अदालत के फैसले से वो संतुष्ट नहीं होता तो फिर उसके ऊपर, उसके ऊपर, उसके ऊपर अलग अदालतें बनी हुई हैं। लोअर कोर्ट से लेकर के और सुप्रीम कोर्ट तक आदमी के राइट्स हैं, अधिकार हैं। लेकिन यदि कोई व्यक्ति या कोई गैंग किसी के पीछे इस बात को लेकर पड़ जाए कि फलां अमुक इन्होंने अपराध किया था और इस अपराध की सज़ा हम देंगे, तो फिर वो तो समाज के लिए ठीक बात नहीं बनती। खैर, अपराधियों का और समाज का क्या रिश्ता। खैर, अब मुंबई के जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे, एकनाथ शिंदे कह रहे हैं कि वो salman khan को पूरी सुरक्षा दी जाएगी। उन्होंने salman khan से बात भी की। आप सुनिए पूरी बात एकनाथ शिंदे क्या कह रहे हैं।
आपने बात भी की है, क्या एश्योरेंस दिया आपने?
salman khan के घर के बाहर जो फायरिंग हुई है, ये दुर्भाग्यपूर्ण घटना है। पुलिस उसकी जांच कर रही है, उसको तुरंत पकड़ा जाएगा, उसके ऊपर कड़ी कार्रवाई होगी। ये कानून व्यवस्था हाथ में लेने वालों को कभी बख्शा नहीं जाएगा। और सलमान में पुलिस को, कमिश्नर जी को सूचना दी हुई है कि salman khan की, की और उनके परिवार की पूरी तरह सुरक्षा जो है उसकी जायजा लिया जाए और सुरक्षा बढ़ाई जाए, सुरक्षा बढ़ाई जाए। और मैं खुद salman khan जी से बात की हुई है और उन्हें कहा है सरकार आपके साथ है, कोई चिंता की बात नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हो कि आपको कोई तकलीफ हो। और इसलिए मैं यहाँ पर पुलिस प्रशासन को भी सूचना दी हुई है, जिन्होंने ये किया है उनको तुरंत यहाँ पर कार्रवाई होगी, कड़ी कार्रवाई होगी।
तो आपने एकनाथ शिंदे की बात सुनी, लेकिन इस बीच बात सुनना जरूरी तो हरियाणा के मुख्यमंत्री की भी है। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी लोकसभा चुनाव प्रचार के दौरान जब पलवल जिले के अंदर अपनी रैली करने आए थे तो यहाँ पर किसी ने शायद उनका ध्यान ला दिया होगा कि पलवल जिले के अंदर बड़ी संख्या में रंगदारी के लिए बदमाश व्यापारियों को फ़ोन करते हैं।
किसी ने बता दिया होगा कि बहुत बड़ा पुलिस अमला इसी बात पर लगा हुआ है कि जिन व्यापारियों को, जिन लोगों को रंगदारी के लिए धमकी दी जा रही है, फ़ोन किए जा रहे हैं, उनकी सुरक्षा में पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। तो नायब सिंह सैनी साहब ने बदमाशों को वार्निंग दी, चेतावनी दी, लेकिन जो वार्निंग का अंदाज था, आप सुनिए वार्निंग का अंदाज क्या है।
कि भाई जो गुंडागर्दी कर रहे हैं उन लोगों से भी आग्रह है कि जो फोन के ऊपर लोगों को धमकी देते हैं वो अपने में सुधार कर लें, नहीं तो ये सुधार भी हम ही करेंगे।
तो इसमें नायब सिंह सैनी साहब कह रहे हैं कि मैं आग्रह करता हूं बदमाशों से कि वो ऐसा ना करें, नहीं तो कानून अपना काम करेगा। क्या बात है, क्या बात है साहब, मुख्यमंत्री आग्रह कर रहे हैं। खैर, ये भी राजनीति का एक तरीका है और हो सकता है कि इसके पीछे भी कोई और मंतव्य भी छुपा हुआ हो। और सबसे बड़ी बात ये भी हो सकती है कि हम ये भी मान सकते हैं कि सूबे का मुख्यमंत्री इस अंदाज से भी कह सकता है कि कानून व्यवस्था की स्थिति पूरी तरह से बहाल रहे और लोगों को ये कहने का मौका ना मिले कि किसी को सुधरने का मौका नहीं मिला। खैर, हरियाणा के मुख्यमंत्री ने जो उनसे कहा उसके बाद में भी स्थिति में कोई बहुत ज़्यादा सुधार नहीं है, क्योंकि पलवल के अंदर आए दिन ये इस प्रकार की घटनाएं दर्ज की जा रही हैं, सामने आ रही हैं। और इसके बाद बड़ी दुखद बात तब हो जाती है कि जब प्रदेश के बदमाश, जो हरियाणा का एक नाम रहा है, अगर यहाँ के हिस्ट्री शीटर, अगर यहाँ के अपराधी किसी दूसरे प्रदेशों में जा कर के इस प्रकार फायरिंग कर रहे होंगे, गोलियां दाग रहे होंगे, तो उससे कहीं ना कहीं हरियाणा की असमत को भी और हरियाणा की शान को भी बट्टा तो लगता है। अब देखना ये होगा कि पुलिस इस पर क्या कार्रवाई करती है। हालांकि salman khan के साथ में, क्योंकि salman khan एक सेलिब्रिटी हैं, salman khan के साथ में देश के हजारों हजारों लाखों करोड़ों लोगों की भावनाएं जुड़ी हुई हैं, उनके करोड़ों की संख्या में फैंस हैं, और वो जो उनके शुभचिंतक हैं, उनके जो शुभेच्छु हैं, उनकी शुभकामनाएं भी क्योंकि ज़रूर उनके साथ होंगी। लेकिन सवाल जब कानून व्यवस्था का आएगा तो उसमें सवाल तो फिर उठेंगे राज्य की सरकारों पर भी, पुलिस पर भी और पुलिस व्यवस्था संभालने वाले लोगों पर भी। आपको क्या लगता है कि क्या कानून व्यवस्था की स्थिति की सुदृढ़ता के लिए, बहाली के लिए, मजबूती के लिए पुलिस को और अधिक सख्त होना पड़ेगा? आपको क्या लगता है कि पुलिस को इसके लिए और बड़े अभियान चलाने होंगे और अंतर्राज्यीय पुलिस पर सम-, संबंध बनाते हुए इस प्रकार की वारदातों पर काबू करने के लिए एक ठोस नीति तैयार करनी होगी? इस प्रकार के वीडियोज़ और अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।